नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। उत्तर प्रदेश का सबसे प्राचीन और सबसे बड़ी पुस्तकालय राजकीय पब्लिक लाइब्रेरी के नाम से जानी जाती है। ये अपने आप में ही सैकड़ों वर्षों का इतिहास समेटे हुए है। इसकी स्थापना सन अठारह सौ चौसठ में की गई थी। ये library प्रयागराज ही नहीं, देश में भी अपना एक अलग स्थान रखती है। पब्लिक लाइब्रेरी का भव्य भवन जो कि गोथिक स्ट्रक्चर पर बना हुआ है, एक भवन है जिससे न्यू माइने मेमोरियल के नाम से भी जाना जाता है। साथ ही वर्तमान भवन में ये पुस्तकालय अठारह सौ सत्तासी से सतत चल रहा है। देखिए रिपोर्ट।
यूपी का सबसे बड़ा पुस्तकालय प्रयागराज की राजकीय पब्लिक लाइब्रेरी, दुनिया भर में मशहूर है इसका नाम, जहां जुटते हैं किताबों के शौकीन। देश की टॉप टेन लाइब्रेरी में है शामिल। प्रयागराज शहर हमेशा से ही शिक्षा का प्रमुख केंद्र रहा है। दूर दूर से लोग यहां शिक्षा ग्रहण करने आते हैं और भविष्य के सपनों को आकार देते हैं। प्रयागराज में ऐसे अनेकों संस्थान मौजूद हैं जो सालों से इस शहर की शोभा को बढ़ा रहे हैं। यहाँ की पब्लिक लाइब्रेरी, जिसे राजकीय पब्लिक लाइब्रेरी भी कहते हैं, लगभग डेढ़ सौ सालों से प्रयागराज की भूमि को गौरवान्वित कर रही है। ये पुस्तकालय प्रदेश के सबसे पुराने पुस्तकालयों में से एक है, जिसकी स्थापना अठारह सौ चौसठ में हुई थी।
सार्वजनिक पुस्तकालयों में जब हम बात करते हैं देश के दस सर्वोच्च सार्वजनिक पुस्तकालयों की, तो कई ऐसी एजेंसी हैं जिसमें कि इसे, इसे देश के दस सर्वोच्च पुस्तकालयों में स्थान प्रदान किया गया है। जो पाठकों की विविधता है वह एक बहुत ही खूबसूरत आयाम प्रस्तुत करती है। हमने देखा अपने आंकड़ों से ये के आधार पर हम बता रहे हैं कि हमारे पुस्तकालय में पिछले चार पाँच वर्षों में देश के कम से कम सोलह सत्रह प्रांतों के लोगों ने पंजीकरण कराया, जो इस पुस्तकालय की व्यापक लोकप्रियता एवं विशाल पहुंच को दर्शाता है। इतने बड़े पैमाने पर देश के दूरस्थ राज्यों के पाठकों द्वारा यहाँ पर आकर पंजीकरण कराना एवं पुस्तकालय का उपयोग करना, यह पुस्तकालय की उपादेयता को सिद्ध करता है।
दरअसल लाइब्रेरी दो कारणों से आम लोगों के बीच प्रसिद्ध है। एक, देश की वास्तुकला, दूसरा, इस लाइब्रेरी में मौजूद अद्भुत किताबों का खजाना। वही आपको बता दें कि राजकीय पब्लिक लाइब्रेरी को देश की टॉप टेन लाइब्रेरी में छठवां स्थान प्राप्त है।
पुस्तकालय अध्यक्ष डॉक्टर गोपाल मोहन शुक्ला बताते हैं कि तत्कालीन आठ जनवरी अठारह सौ सत्तासी को तत्कालीन विधान परिषद के सदस्य Legislative Council North Western Provinces and Awadh की पहली बैठक इस पुस्तकालय में संपन्न हुई थी।
है। यह जहाँ तक पुस्तकालय के स्ट्रक्चर की बात है तो इसे गोथिक स्ट्रक्चर कहा जाता है। गोथिक स्थापत्य कला का यह भवन उत्कृष्ट उदाहरण है। कुछ विद्वान इसे स्कॉटिश स्ट्रक्चर भी कहते हैं। जहाँ तक उत्तर प्रदेश विधानसभा की बात है तो तत्कालीन आठ जनवरी अठारह सौ सत्तासी को तत्कालीन विधान परिषद के सदस्य Legislative Council of North Western Provinces of Awadh की पहली बैठक इस पुस्तकालय के में संपन्न हुई थी आठ जनवरी अठारह सौ सत्तासी को, जिसमें तब दस सदस्यों द्वारा इस सदन में भाग लिया गया था।
आठ जनवरी अठारह सौ सत्तासी को जिसमें दस सदस्यों द्वारा इस सदन में भाग लिया गया था। साथ ही कई महत्वपूर्ण निर्णय भी लिए गए थे। पब्लिक लाइब्रेरी में दुर्लभ किताबों का संग्रह है। यहाँ सैकड़ों विद्वानों, लेखकों की वो किताबें मिल जाएंगी जो शायद देश में कहीं और जगह ना मिल सके। पुस्तकालय में किताबों से लेकर पांडुलिपियों के अद्भुत संग्रह रखे हैं।
ये library जो है ये ऐतिहासिक रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण है और इस library की बहुत एक विरासत रही है जो बहुत ही सकारात्मक थी। और ये ऐतिहासिक library और ये जो इस इलाहाबाद शहर है इसकी एक जो पुरानी कर परंपराएं हैं, कल्चर है, उसका एक बहुत बड़ा प्रतीक है। हम और आप जिस भूमि पे खड़े हैं इस भूमि की बहुत ही राजनीतिक और सांस्कृतिक कीमत है। और ये जो है library जो आप देख सकते हैं, ये आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं, ये बहुत ही रेयर है। अब जो पुरानी धरोहरें हैं सिर्फ वही जगह मिल सकती हैं। और ये है कि हाँ, यहाँ पढ़ने का एनवायरनमेंट है, एक होता है जो प्राकृतिक वातानुकूलित, वो है, कृत्रिम वातानुकूलित नहीं है।
यहाँ हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू, संस्कृत, अरबी, फारसी, बंगला, फ्रेंच और अन्य भाषाओं के जानकारों के लिए भी मशहूर किताबें बरबस मिल जाएंगी। इस library में एक दशमलव पच्चीस लाख से अधिक किताबें, साथ ही कुछ ऐसी दुर्लभ किताबें जो लगभग चार सौ वर्ष से अधिक पुरानी किताबें भी बड़ी आसानी के साथ पाठकों को मिल जाती हैं।
इस पुस्तकालय से दिग्गजों का भी नाता रहा है। पंडित मोतीलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, सी बी चिंतामणि, सर सुंदरलाल और डॉक्टर संपूर्णानंद के प्रमुख नाम शामिल हैं। खैर, आप भी इस library से जुड़ सकते हैं और इसके पाठक बनकर ज्ञान ले सकते हैं।
संगमनगरी प्रयागराज चंद्रशेखर आजाद पार्क में स्थित यह राजकीय पब्लिक लाइब्रेरी जितनी अपनी प्राचीनता के लिए खास है, उतनी ही अपनी वास्तुकला के लिए भी खास है। गौथिक वास्तुकला से बनी यह लगभग ढाई सौ वर्ष पुरानी इमारत आज भी अपने सैलानी के लिए आकर्षण का केंद्र बनी हुई है। कहा जाता है कि पहली आज़ादी के पहली यूपी की विधानसभा की पहली बैठक यहीं हुई थी। अपने सहयोगी पवन पटेल के साथ आशीष भट्ट, prime tv के लिए।
तो हमने आपको सबसे प्राचीन पुस्तकालय से रूबरू कराया, जो कि देश की टॉप टेन library में से एक है। उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। तमाम जानकारी और खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।